नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल brain booster में। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने संविधान संशोधन के कुछ महत्वपूर्ण जो संशोधन हुए हैं वो आपको कराए थे। किसी कारणवश वह वीडियो हमारी बीच में ही रुक गई थी, तो उसका जो सेकंड पार्ट है वह आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। दोस्तों, इससे पहले यदि आपने वह वीडियो ना देखी हो तो उस वीडियो को आप पहले देख लें। उसका जो लिंक है वह डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आप लोग प्लेलिस्ट में आकर कॉन्स्टिट्यूशन ओपन करेंगे और वहाँ पर सारी की सारी जितने भी संविधान की वीडियो है वह आपको मिल जाएगी। दोस्तों, इसी के साथ हम शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो, जिसमें हम शुरू करेंगे बयालीसवें संविधान संशोधन से। इससे पहले जितने भी संशोधन हुए हैं जो महत्वपूर्ण है, जहां से प्रश्न बनने की संभावना ज़्यादा है, उन प्रश्नों को हम आपके सामने डिस्कस कर चुके हैं, तो उस वीडियो को आप लोग जरूर देखें। चलिए अब हम आगे शुरू करते हैं बयालीसवां संविधान संशोधन। दोस्तों, <clears throat> इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए, ताकि हमारी वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वह आपके पास समय से पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। बयालीसवां संविधान संशोधन। सबसे पहले देखिए, इसे लघु संविधान कहा जाता है, क्योंकि बयालीसवें संविधान में जब संशोधन किया गया तो इसमें इतने ज़्यादा संशोधन हो गए कि यह एक अलग ही संविधान बन गया। जब आप इसे देखेंगे तो इसमें इतने ज़्यादा संशोधन हुए हैं, बहुत ज़्यादा, तो इसलिए इसे क्या कहा गया कि भाई ये क्या है, एक लघु संविधान है, या मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी इसे ही कहा जाता है। देखिए, सबसे पहले बात आती है भारत की जो प्रस्तावना थी, ठीक है, जो प्रियम्बल है भारत की, उसमें तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और आपकी अखंडता शब्द। इन तीनों शब्दों को बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में ही जोड़े गए थे। ठीक है, ये देखिए, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता शब्द, इन्हें जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत। ये बात आपको याद रखनी है। दूसरी बात देखिए, संसद और राज्य विधानमंडल, लोकसभा और राज्य विधानसभा का जो कार्यकाल है उसे पांच वर्ष से बढ़ाकर छह वर्ष कर दिया गया था। इसने ट्रेड यूनियन गतिविधि को कम करने की शक्ति वाले प्रावधान पर रोक लगाया था। इस संविधान संशोधन द्वारा संवैधानिक संशोधन पर न्यायिक समीक्षा को प्रतिबंधित किया गया था। मंत्रिपरिषद की सलाह को इस संशोधन के तहत राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी बनाया गया था। ये तीसरी चीज है जो आपको याद रखनी है। देखिए, इसमें जो इंपॉर्टेंट है, पहली ये जो पूछी जाती है, मैं आपको बता दूं, पहली बात देखिए ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछी जाती है, ये पूछी जाती है और ये पूछी जाती है। ये तो इंपॉर्टेंट है, आपको तीनों की तीनों पता होनी चाहिए।
नेक्स्ट देखिए, शिक्षा, वन, वजन, मापतोल, वन्यजीव, पक्षियों का संरक्षण, न्याय का प्रशासन जैसे पांच विषयों को राज्य सूची से समवर्ती सूची में स्थानांतरित किया गया। जो पांच विषय थे ये विषय पहले राज्य सूची में थे, यानी कि इनके ऊपर जो कानून बनाने का अधिकार था वह राज्य सरकार का था, लेकिन इन्हें राज्य सूची से निकालकर समवर्ती सूची में स्थानांतरित कर दिया गया। <clears throat> देखिए, कुछ विषय ऐसे होते हैं जिन्हें राज्य को भी कानून बनाना पड़ता है और केंद्र को भी कानून बना, बनाना पड़ता है। तो ये विषय ऐसे थे जिसमें राज्य को भी कानून बनाना पड़ सकता था और केंद्र को भी कानून बनाना पड़ सकता था। तो दोस्तों ऐसे में इन पांच विषयों को कौन-कौन से थे? शिक्षा, वन, मापतोल, वन्यजीव और पक्षियों का संरक्षण, न्याय प्रशासन जैसे ये जो पांच विषय थे इन्हें राज्य सूची से निकालकर समवर्ती सूची में रख दिया गया। दोस्तों अनुसूची से संबंधित और ये जितनी भी सूची हैं हमने कल की वीडियो में डिस्कस किया है, ये भी आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से इसे देख सकते हैं। काफ़ी अच्छी तरीके से डिटेल में समझाया हुआ है। देखिए ये जो सूची है, समवर्ती सूची, राज्य सूची, केंद्र सूची, ये क्या है? भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 246 है, 246 में वर्णन किया गया है कि ये जो हमारी अनुसूची है, केंद्र में क्या-क्या विषय होंगे, राज्य सूची में क्या-क्या विषय होंगे और समवर्ती सूची में क्या-क्या विषय होंगे, इन्हें आर्टिकल 246 में वर्णित किया गया है। इसके साथ में ही ये भी बताया गया है कि राज्य सूची पर जो कानून बनाने का अधिकार है वो राज्य का है, केंद्र सूची पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र का है और जो समवर्ती सूची है इस पर दोनों केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं। हालांकि यदि किसी मुद्दे पर केंद्र और राज्य मिलकर कानून बनाते हैं तो केंद्र का जो कानून होता है उसे ज़्यादा तवज्जो दी जाती है, वह ज़्यादा मायने रखता है। तो दोस्तों ये बात आपको याद रखनी है। और इससे भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है जो मैंने आपको बताई थी कि जो सूची है ये सूची कहाँ से ली गई है। जैसे कुछ यहाँ हमारे यहाँ बहुत सारे सोर्स हैं, हमने अलग-अलग देशों से अलग-अलग चीज़ों को ग्रहण किया है। जैसे संसद हमने ब्रिटेन से ली है, ठीक, कर्तव्य हमने रूस से लिए गए हैं। तो ऐसे ही हमने क्या लिया है, जो सूची है इन्हें भी लिया है। तो ये ली गई हमने भारत शासन अधिनियम 1935 से, इन सूचियों को हमने ग्रहण किया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार कार्य करेगा, ये भी बयालीस संविधान संशोधन के तहत ही कहा गया। अनुच्छेद तीन सौ उनतीस के के तहत लोकसभा अध्यक्ष और प्रधानमंत्री को कुछ विशेष विवेकाधीन शक्तियां दी गई हैं। न्यायपालिका, न्यायपालिका की न्यायिक समीक्षा और रिट क्षेत्राधिकार की शक्ति को सीमित किया गया। अनुच्छेद 226 के और 228 आठ के, के अनुसार इस संशोधन ने केवल उच्च न्यायालयों को राज्य विधान की वैधता पर शासन करने की अनुमति दी। इसी प्रकार अनुच्छेद 131 के माध्यम से सर्वोच्च न्यायालय को विशेष अधिकार प्रदान किया गया। वह इस तथ्य पर विचार कर सकता है कि कोई केंद्रीय कानून कानूनी है या नहीं। दोस्तों देखिए, जो महत्वपूर्ण है उनके ऊपर मैं ज़्यादा फोकस करूंगा, जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो नहीं पूछे जाते हैं उन्हें मैं यहाँ एक बार पढ़ के छोड़ दूंगा। आप चाहे तो वीडियो को रोककर देख सकते हैं। <coughs> संघवाद दो सौ सत्तावन के केंद्र को किसी भी राज्य में कानून और व्यवस्था की किसी भी गंभीर स्थिति से निपटने के लिए संघ के किसी भी सशस्त्र बल को तैनात करने में सक्षम बनाने का प्रावधान। मौलिक अधिकार और निर्देशक सिद्धांत अनुच्छेद 14, 19 या 31 में निहित मौलिक अधिकारों पर सभी निदेशक सिद्धांतों को प्रधानता दी गई है। मौलिक कर्तव्य, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको देखना है। मौलिक कर्तव्य स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों पर लागू किए गए थे। प्रश्न बन सकता है कि जो स्वर्ण ये मौलिक कर्तव्य थे ये किस समिति पर, किस समिति की सिफारिशों पर लागू किए गए थे, तो स्वर्ण सिंह समिति थी। भाग चार के ए के तहत दिए गए हैं और जो अनुच्छेद इक्यावन के क में यह निर्धारित किए गए हैं। तो ये तीन चार चीजें जो आपको पता होनी चाहिए। आपातकाल, राष्ट्रपति को देश के किसी भी हिस्से में आपातकाल की घोषणा करने का अधिकार है। भाग ठीक है चौदह क जोड़कर अन्य मामलों के लिए प्रशासनिक न्यायाधिकरणों और न्यायाधिकरणों के लिए प्रावधान करता है। देखिए तो ये था बयालीसवां संविधान संशोधन। आप लोगों ने देखा कितने संशोधन इसमें हुए हैं, तो इसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। इसमें से जो मैंने आपको बताया कि जो खास है वह सच में आपके लिए खास है और ये आपको याद करने हैं। इसकी पहली वीडियो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से देख सकते हैं। नेक्स्ट है चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978, ठीक है, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में हुआ था, चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 में हुआ था। लोकसभा और राज्य विधानसभाओं का कार्यकाल पूर्व की तरह पुनः पाँच साल कर दिया गया। बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत इसे छह साल किया गया और जो चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था इसके में इसे घटाकर फिर से पाँच साल का कर दिया गया। यह भी प्रावधान किया गया कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह को पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है। अब देखिए, भारत का जो राष्ट्रपति होता है उसे भारत का प्रथम नागरिक कहा जाता है। बयालीसवें संविधान संशोधन में यह कहा गया था कि जो एक बार मंत्रिपरिषद ने सलाह दे दी उसे राष्ट्रपति मानेगा ही मानेगा, तो फिर राष्ट्रपति को प्रथम व्यक्ति कहना उचित नहीं होगा। तो इसी में थोड़ा सा बदलाव किया गया और ये कहा गया कि भाई राष्ट्रपति क्या करेगा, अब उसे जो सलाह दी जाती है, ठीक है, उस पर एक बार पुनर्विचार या वापस पुनर्विचार करने के लिए राष्ट्रपति से वापस भेज सकता है। देखिए, आपातकाल की स्थिति में आंतरिक अशांति के शब्द को सशस्त्र विद्रोह से प्रतिस्थापित कर दिया गया। ये चौवालीसवें संविधान संशोधन में किया गया। पहले जहां पर आंतरिक अशांति शब्द था, अब वहां पर सशस्त्र विद्रोह की बात कही जाती है। राष्ट्रीय आपातकाल की अवधि को एक बार में छह माह से अधिक नहीं बढ़ाई जानी चाहिए और मंत्रिपरिषद की लिखित सिफारिश पर ही राष्ट्रपति द्वारा आपातकाल लगाया जाना चाहिए। इसके साथ ही जो संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटाकर <clears throat> तीन सौ क में जोड़ा गया और इसे क्या कहा गया कि अब ये विधिक अधिकार है, यानी कि ये भी इसे कानूनी अधिकार है। पहले ये क्या था, एक आपका मौलिक अधिकार हुआ करता था, लेकिन इस मौलिक अधिकार को खत्म कर दिया गया। यह किसी कारणों से खत्म किया गया था। और यदि आप ये जानना चाहते हैं कि आखिर इसे खत्म क्यों किया गया था, एक्चुअल में इसका कारण क्या है, तो जो अनुसूची की जो वीडियो है हमारी, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसे आप जरूर देखें, क्योंकि उसमें हमने बताया है क्यों नौवीं अनुसूची जोड़ी गई, क्यों पहला संविधान संशोधन किया गया, क्यों मौलिक अधिकार को, जो संपत्ति का अधिकार था, इसे मौलिक अधिकार से हटाकर विधिक अधिकार बनाया गया। तो आप उस वीडियो को जरूर देखें। चलिए देखिए नेक्स्ट, राष्ट्रपति, राज्यपाल और लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव की न्यायिक समीक्षा का प्रावधान किया गया। अब दोस्तों जानते हैं न्यायिक समीक्षा क्या होती है? किसी भी मुद्दे पर दोबारा से उसकी जांच करना ये न्यायिक समीक्षा कहलाता है। राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकार के अनुच्छेद 20 अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण और अनुच्छेद 21 प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण को निलंबित नहीं किया जा सकता। यानी कि कहने का मतलब यह है कि जब आपातकाल लगाया जाएगा उसके तहत जो अनुच्छेद 20 है और अनुच्छेद 21 है, इन्हें निलंबित नहीं किया जा सकता, खत्म नहीं किया जा सकता। ठीक है दोस्तों, तो ये सब बातें किसमें की गई? 44वें संविधान संशोधन के तहत। देखिए क्या क्या बातें की गई इसमें, मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। पहली बात, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान अनुच्छेद 20 और 21 को समाप्त नहीं किया जा सकता। एक सेकंड दोस्तों, ये बार बार पॉपअप मैसेज आ रहे थे, ठीक है, नहीं किया जा सकता। दूसरी बात, जो संपत्ति का अधिकार था उसे हटा दिया गया है। तीसरी बात, राष्ट्रपति को जो मंत्रिपरिषद सलाह देगी उसे पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकते हैं। चौथी बात, आंतरिक विद्रोह के आधार पर सशस्त्र विद्रोह शब्द को जोड़ा गया, ठीक। और इसके बाद जो एक बात और रह जाती है सबसे पहली, देखिए ये क्या है, जो कार्यकाल था इसे पुनः 5 वर्ष किया गया। तो ये कुछ बातें थी 44वें संविधान संशोधन में जो आपको पता होनी <clears throat> चाहिए। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखिए, एक सेकंड, ठीक है। अब देखिए 51वां संविधान संशोधन 1984 में किया गया था। मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम में अनुसूचित जनजातियों के लिए लोकसभा में सीटों के आरक्षण का प्रावधान करने के लिए संविधान के अनुच्छेद 330 और नागालैंड के विधानसभाओं में समान आरक्षण प्रदान करने के लिए अनुच्छेद 332 में संशोधन करने का प्रस्ताव किया गया। हालांकि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप पढ़ लीजिएगा। इसके बाद देखिए जो 52वां संविधान संशोधन है ये बहुत महत्वपूर्ण है। फिर 61वां संविधान संशोधन, ये दोनों जो संविधान संशोधन है आपकी उंगलियों पर होने चाहिए, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। 52वां संविधान संशोधन 1985 में हुआ था, राजीव गांधी की जब सरकार थी। दल बदल के खिलाफ कानून इसमें बनाया गया था और 10वीं अनुसूची को जोड़ा गया था। दोस्तों मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ, अनुसूची के बारे में जो कंप्लीट जानकारी है उसकी वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, या आप प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ पर भी देख सकते हैं। अनुसूची को बिल्कुल बेसिक से पढ़ाया गया है और हर चीज़ बताई गई है क्यों 10वीं अनुसूची जोड़ी गई, ठीक है, 1967 में ऐसा क्या हुआ था कि एकदम से जो दल बदल है उसने आग पकड़ ली, हर आदमी दल बदल करना चाह रहा था। ऐसा क्या हुआ था, इन सब की जानकारी 10वीं अनुसूची में आप वहां से पढ़ सकते हैं, अनुसूची की जो वीडियो दी गई है। अब यहाँ बताएंगे तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। इसके बाद आता है 61वां संविधान संशोधन 1989 में। इसमें क्या था, लोकसभा और विधानसभा चुनाव के लिए मतदान की उम्र 21 साल से घटाकर 18 साल की गई। तो ये क्या था, 61वां संविधान संशोधन हुआ था 1989 में, जो उम्र है उसे 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी। 65वां संविधान संशोधन अनुसूचित जाति और जनजाति यानी कि जो एस सी एस टी है उनके लिए ये बात है, एक राष्ट्रीय आयोग को शामिल <clears throat> किया गया और संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, अ, तीन सौ अड़तीस में संविधान किया गया और एक नया अनुच्छेद जोड़ा, जोड़ा गया 338 का क। ये बात आपको याद रखनी है। तो ये कब किया गया, 65वां संविधान संशोधन हुआ था, ठीक तब 1990 में। 69वां संविधान संशोधन 1991, 70 सदस्यीय विधानसभा और दिल्ली के लिए 7 सदस्यीय मंत्रिपरिषद के प्रावधान के साथ दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र घोषित किया गया। तो प्रश्न ये बनता है कि संविधान संशोधन के तहत दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र घोषित किया गया, तो आप क्या कहेंगे, 69वां जो संविधान संशोधन, संशोधन हुआ था, 69वां जो अमेंडमेंट हुआ था 1991 में, इसके तहत दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र घोषित किया गया। चलिए 73वां च-, हाँ, संविधान संशोधन 1992, इसमें आपको पता है कि पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया था। इसमें यह भाग 9 में और 11वीं अनुसूची इसमें जोड़ी गई। तो ये प्रश्न बन सकता है कि 11वीं अनुसूची किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ी गई, तो 73वें संविधान संशोधन के तहत। और इसी में क्या किया गया, पंचायत का त्रिस्तरीय मॉडल बनाया गया। इसके साथ महिलाओं को एक तिहाई आरक्षण भी प्रदान किया गया, ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए 74वां संविधान संशोधन, इस संवैधानिक संशोधन के माध्यम से शहरी स्थानीय निकाय 73 में ग्रामीण की बात करता है और 74 में शहरी की बात करता है, ये आपको पता होना चाहिए। इसमें 12वीं अनुसूची को जोड़ा गया। 76वां संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौरानवे, पिछड़े वर्ग, अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए शैक्षिक संस्थानों में सीटों के आरक्षण और एक राज्य के तहत सेवाओं में नियुक्ति या पदों से संबंधित प्रावधान इस माध्यम से किए गए। सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ बानवे का फैसला सुनाया था कि संविधान के अनुच्छेद सोलह चार के तहत कुल आरक्षण पचास प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, जो आरक्षण है उसे पचास परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए, ये बात आपको याद रखनी है बस। वैसे इतना खास नहीं है, इसे आप छोड़ भी सकते हैं। सतहत्तरवां संविधान संशोधन पढ़ लेते हैं, देखिए जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताता चलूंगा जहां से प्रश्न बन सकते हैं। सतहत्तरवां संविधान संशोधन अनुसूचित जाति और जनजाति के पक्ष में सरकारी नौकरी में पदोन्नति में आरक्षण की तत्कालीन नीति को जारी रखने का प्रावधान किया गया, ये इतना खास नहीं है। अस्सीवां संविधान संशोधन संघ और राज्य के बीच करों के बंटवारे के लिए एक वैकल्पिक योजना बनाई, ये 2000 में हुआ था। पिचासीवां संविधान संशोधन अनुसूचित जाति एवं जनजाति वर्ग के शासकीय सेवकों की पदोन्नति के मामले में वरिष्ठता का प्रावधान किया गया।
अब ये आपको याद रखना है छियासीवां संविधान संशोधन और 91वां जो संविधान संशोधन था, इक्यानवा संविधान संशोधन, ये महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। अनुच्छेद इक्कीस ए के तहत 6 से 14 वर्ष के समूह के बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में शामिल किया गया। ये कहा गया है छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के तहत। चलिए ठीक है दोस्तों, ये आपको याद, छियासीवां संविधान संशोधन शिक्षा से संबंधित है। इसमें यह कहा गया कि 6 से लेकर 14 वर्ष तक के जितने भी बच्चे हैं इन्हें क्या मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा दी जाएगी। ये किसमें, अनुच्छेद इक्कीस ए के तहत। इक्यानवा संविधान संशोधन, केंद्र और राज्यों में मंत्रिपरिषद का सीमित, जो मंत्रिपरिषद उसे सीमित किया गया। प्रावधान किया गया कि केंद्रीय मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा की कुल सदस्य संख्या के 15% से अधिक नहीं होनी चाहिए और किसी भी स्थिति में 12 से कम नहीं होनी चाहिए। इन सब में केवल आपको यही याद रखना है कि किसी भी स्थिति में 15% से अधिक नहीं होगी। क्या देखिए ये क्या क्या है, मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्रियों सहित मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा की सदस्य संख्या के 15% से अधिक नहीं होगी और 12 से कम नहीं होगी। केवल ये याद रखना है इसमें आपको इक्यानवा संविधान संशोधन 2003 के तहत, बस आपको इसे ही याद रखना है। वैसे बहुत सारी बातें लिखी हुई है, लेकिन जिसमें फोकस आपको करना है बस यही, यही पूछा जाता है कि न्यूनतम कितनी, 12 से कम नहीं होनी चाहिए और अधिकतम 15% से अधिक नहीं होनी चाहिए। बस यही प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं। <clears throat> तिरानवा संविधान संशोधन, अनुच्छेद 15(5 के तहत निजी गैर सहायता प्राप्त शिक्षण संस्थानों में सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण। सत्तानवा संविधान संशोधन, इसमें सहकारी समिति बनाई गई थी, ये बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। और यह बात आपको याद भी करनी है कि जो सहकारी समिति बनाई गई थी किसमें भाग 9 के तहत एक बी जोड़, भाग 9 बी जोड़ा गया था, ठीक है दोस्तों। भाग 4 के तहत सहकारी समितियों के निर्माण को प्रोत्साहित करता है। अनुच्छेद 19 के तहत मौलिक अधिकार बनाया गया सहकारी समितियों के निर्माण को, ये भी एक मौलिक अधिकार है, ठीक है। सहकारी समिति का जो निर्माण है अनुच्छेद 19 के तहत एक मौलिक अधिकार है। संविधान में बदलाव करके सहकारी समितियों को संरक्षण देने के लिए अनुच्छेद उन्नीस वन सी में संशोधन किया गया और उनसे संबंधित तैंतालीस बी डी एस पी जोड़ा, डी पी एस पी जोड़ा गया, directive principle of state policy. निन्यानवा संविधान संशोधन 2014, कोलेजियम प्रणाली के स्थान पर एक नए राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग का स्थापना का प्रावधान किया गया। हालांकि बाद में इसे अस्सी द्वारा असंवैधानिक द्वारा शून्य घोषित करके पुनः कोलेजियम प्रणाली को बहाल कर दिया गया। जब सुप्रीम कोर्ट बताएंगे तो आपको पढ़ाएंगे कोलेजियम व्यवस्था क्या होती है, कैसे जो न्यायाधीश है उनकी नियुक्ति की जाती है।
सौवां संशोधन अधिनियम 2015, ये आपको क्या करना है, थोड़ा सा ये भी आपको याद रखना है। भारत और बांग्लादेश के बीच भूमि सीमा समझौते का अनुसमर्थन करने वाला संशोधन। देखिए जो बांग्लादेश और भारत में जो भूमि आदान प्रदान की गई थी, ये करंट के मुद्दे हैं, ये आपको पता होने चाहिए। इस सौ से लेकर 105 तक ये आपको याद होने चाहिए। तो इसमें क्या है, भारत बांग्लादेश ने अपनी भूमि का आदान प्रदान किया था सौवें संविधान संशोधन के तहत, बस आपको ये याद रखना है। और ये पूछ किस अनुसूची में, एक सेकंड, ये भी प्रश्न बन सकता है कि किस अनुसूची में ये आपका संशोधन किया गया, तो पहली अनुसूची में संशोधन किया गया, तब हमें जो भूमि है उसे आदान प्रदान किया <clears throat> गया। 101वां संविधान संशोधन जो 2017 में हुआ था, इसमें जीएसटी की शुरुआत की गई। तो जीएसटी से आप ऐसे याद रख सकते हैं, जीएसटी का मतलब होता है पैसा, और हम कन्यादान करते हैं, ठीक है, तो कन्यादान में कितने देते हैं, 101 रुपया देते हैं। आप इस ट्रिक से इसे याद कर सकते हैं। जो 101 का संबंध है वो किससे है, संविधान संशोधन से है। 102वां संशोधन अधिनियम 2018 में हुआ था। इसे जो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग है उसे संवैधानिक दर्जा दिया गया। अनुच्छेद 338, 338 ए, 338, ये 88 नहीं है, 338 ए सही कर लीजिएगा आप, 338 का बी, इसे शामिल किया गया। 103वां संविधान संशोधन अधिनियम, इसमें देखिए जो ई डब्ल्यू एस है, ई डब्ल्यू एस, ये देखिए ये जो 3 है ये उल्टा बना हुआ है, तो आप इससे ऐसे याद रख सकते हैं कि 103वां संविधान संशोधन किससे संबंधित है, ई डब्ल्यू एस से संबंधित है। इन्हें 10% आरक्षण दिया गया इस संविधान संशोधन के तहत। <clears throat> 104 देखिए, लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं में एससी और एसटी के लिए सीटों की समाप्ति की सीमा 70 साल के बढ़ाकर 80 साल कर दी गई। लोकसभा और राज्य विधानसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय की सीटों को हटा दिया गया है, ये आपको याद करना है। देखिए यहाँ पर एक बात आपको नोट करनी है, ये हटाया नहीं गया, इसे पर केवल रोक लगाई गई है, ठीक है, पूरी तरीके से समाप्त नहीं किया गया, बल्कि इसके ऊपर रोक लगाई गई है, ये आपको याद करना है बस। 104 में ये एक चीज है, एंग्लो इंडियन समुदाय की सीटों को खत्म कर दिया गया। एग्जाम में यदि ऐसा आता है तो ऐसे याद कर लीजिएगा, और यदि आता है रोक लगा दी गई तो फिर आप कहेंगे कि रोक लगाई गई है। 105वां संविधान संशोधन ये आखिर है, इसके बाद हमारी जो वीडियो है संविधान संशोधन की ये खत्म हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, ये 105वां संविधान संशोधन हुआ था और ये हुआ था 2021 में। 127 संविधान संशोधन विधेयक 2021 में पेश किया गया। बिल राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों की सूची तैयार करने की अनुमति देने के लिए संविधान में संशोधन करने से संबंधित था। तो इसमें क्या है, देखिए जो केंद्र शासित प्रदेश हैं और सामाजिक, उसमें जो सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े हुए वर्ग हैं उनकी सूची तैयार करने की अनुमति ये देता है।
इस संविधान संशोधन ने सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों को मान्यता देने के लिए राज्य सरकारों के अधिकार को प्रभावी किया गया, जिन समुदायों के लिए भारत में विशेष प्रावधान या सकारात्मक कार्रवाई दे सकते हैं उन्हें एस ई बी सी के रूप में वर्गीकृत किया गया, जिसमें आमतौर पर पिछड़ा वर्ग के रूप में संदर्भित श्रेणियां शामिल हैं। संवैधानिक एक सौ पांचवां संविधान संशोधन अनुच्छेद तीन सौ बयालीस ए के खंड एक और दो में संशोधन किया गया और एक नया खंड तीन जोड़ा गया। अनुच्छेद तीन सौ छियासठ छब्बीस सी और तीन सौ अड़तीस बी नौ में भी संशोधन किया गया। ठीक है दोस्तों, तो ये आपके जो संविधान संशोधन की वीडियो थी ये खत्म हो चुकी है। इन दोनों को हम इकट्ठा कर कर भी डाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, पहले तो आप इस सेकंड पार्ट इसे देखिए, इसमें हम कुछ थोड़ा बहुत और फेरबदल करेंगे तो आपको इसके विषय में जानकारी प्रदान कर दी जाएगी। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हमारी वीडियो आज यहीं पर ख़त्म होती है। इसी के साथ में हम आपसे विदा लेते हैं। देखिए इस पूरी वीडियो में आप जो यदि आप पूरी वीडियो देखेंगे, पहली वाली उसकी वीडियो है उसमें हमने सारी बातें बताई गई है। देखिए तीन सौ अड़सठ किस किस प्रकार में संशोधन कर सकता है, कौन संशोधन कर सकता है, साधारण संशोधन बहुमत क्या है, विशेष बहुमत क्या है, पूरी जानकारी आपको दी गई है। तो आप लोग इसे जरूर देखें। धन्यवाद दोस्तों।